ऑन रोड पड़ने वाली है वो एक लाख रुपए से भी कम पड़ सकती है। डिस्प्ले में आप यहाँ पे देखोगे तो आपको डिफरेंस मिलेगा। डिफरेंस दो घंटे के अंदर इस गाड़ी को आप जीरो से एटी परसेंट चार्ज कर सकते हो। करिए उनको बारह हजार रुपए का रिवॉर्ड ऐप डाउनलोड करने पे मिला था। रेंज इसमें पचहत्तर किलोमीटर की रेंज मिलती है एक लाख रुपए के अंदर, और ये डेढ़ लाख रुपए के अंदर आपको। सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? होपफुली सब बढ़िया होंगे। मेरा नाम है Ajay Jangid, फिर से लेकर इस चैनल पे एक ब्रांड न्यू वीडियो। और आज इस गाड़ी को अपन रिव्यू करने वाले हैं वो है TVS iQube का रियल बेस मॉडल। तो अभी थोड़े टाइम पहले टीवीएस ने आपको एक नया ऑप्शन दे दिया जिसमें आपको थोड़ी छोटी बैटरी यहाँ पे मिलती है, 2.2 किलोवाट आवर की बैटरी मिलती है, और जो रियल रेंज है कंपनी क्लेम करती है वो 75 किलोमीटर की क्लेम करती है। प्राइजेस भी ड्रॉप हुए ऑब्वियसली, क्योंकि बैटरी कम हुई तो प्राइजेस ड्रॉप होने जरूरी थे। तो ऑब्वियसली चीज़ है, अगर गाड़ी में बैटरी कम हो रही तो प्राइजेस कम करने ही थे। और प्राइजेस की बात करें तो इस ये गाड़ी जो आपको ऑन रोड पड़ने वाली है वो एक लाख रुपए से भी कम पड़ सकती है। मतलब ऐसे अगर देखें तो ऑन एक लाख आठ हज़ार समथिंग आपको ऑन रोड पड़ती है, लेकिन इसमें कुछ ऑफर्स अभी चल रहे हैं वो मिला के आपको गाड़ी एक लाख के अंदर पड़ सकती है। तो क्या ये आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी डील है? मतलब आपको ये वाली गाड़ी लेनी चाहिए जिसमें 75 किलोमीटर की रेंज मिलती है, या फिर इससे ऊपर जो कि एस अभी सबसे ज़्यादा चल रहा है वो वाली लेनी चाहिए। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि अच्छी चीज़ें मिस करना बुरी बात होती है और आपको नहीं करनी चाहिए। और अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं तो at the rate Ajay Jangid Y T पे मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। ऐसी कुछ गाड़ी आपको यहाँ पे मिल जाती है। अगर आप कलर देखोगे तो ऑल न्यू कलर आपको इस वेरिएंट में मिलने वाला है। अगर इस बेस वेरिएंट की बात करें तो इसमें सिर्फ आपको दो कलर ही मिलते हैं, एक तो सिल्वर और एक ये नया कलर जिसका नाम है आपको मैं यहाँ पे लिख के बता दूंगा। TVS iQube अगर आप परचेज करने जाते हो तो इसमें आपको बहुत सारे वेरिएंट अभी मिल जाते हैं ऑप्शन में। जैसे पहले आपको एस और एस टी मिलता था, लेकिन अब ये TVS iQube मतलब इसमें कोई और वेरिएंट का इसका कुछ नाम है, सिर्फ iQube है। तो एक तो ये वेरिएंट मिलता है जो कि आपको two point two kilowatt hour battery pack के साथ मिलता है। फिर इसके बाद इससे ऊपर आता है एस, जिसमें आपको three point four kilowatt hour की बैटरी मिलती है, और उससे ऊपर आता है एस टी, लेकिन एस टी में भी आपको three point four kilowatt hour की बैटरी मिलती है। लेकिन एक सबसे ऊपर वेरिएंट जो एस टी में आता है उसमें आपको five point one kilowatt hour की बैटरी मिलती है, जो कि मेरे हिसाब से अभी डिलीवरी उसकी स्टार्ट हुई नहीं है। तो पर्टिकुलर जिस वेरिएंट की अपन बात करें वो सबसे लोएस्ट है, जिसमें 2.2 सबसे छोटी किलोवाट आवर बैटरी आपको यहाँ पे मिलती है। अगर बात करें चाबी की तो ऐसी कुछ चाबी मिलती है। मेजर यहाँ पे चेंजेस कोई भी बॉडी में आपको नहीं मिलेंगे। अगर आप TVS iQube S आपने देखी है तो। अगर आपने डिफरेंस यहाँ पे फ्रंट में देखोगे तो कोई भी डिफरेंस नहीं है, सेम लाइट आपको यहाँ पे मिलती है, सेम बैजिंग भी मिलती है, और जो व्हील की साइज़ है, टायर की साइज़ है, वो सारी चीज़ें आपको सेम मिल जाती है। फ्रंट में डिस्क मिलेगा, रियर में आपको ड्रम ब्रेक मिलेगा, क्योंकि आपको यहाँ पे Hub-Motor मिलती है, बेल्ट ड्राइव यहाँ पे आपको नहीं मिलती। और अगर साइड में भी देखेंगे तो यहाँ पे आपको कोई भी डिफरेंस नहीं मिलता है। सेम गाड़ी आपको यही मिलती है, बस बैटरी पैक है वो थोड़ा सा छोटा कर दिया गया क्योंकि प्राइजेस ड्रॉप करने थे। ये जो पहले जो एस आता था वो डेढ़ लाख रुपए समथिंग आता था, लेकिन बहुत लोगों के लिए वो चीज़ कॉस्टली हो जाती है, क्योंकि ऑब्वियसली डेढ़ लाख रुपए बहुत बड़ी अमाउंट होती है इलेक्ट्रिक स्कूटर के लिए। अब ये उससे छोटा वेरिएंट निकाला ताकि जो लोग एक लाख के अंदर स्कूटी सर्च कर रहे थे इलेक्ट्रिक में, उनके लिए एक अच्छा ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है। लेकिन ऑब्वियसली इसकी रेंज भी थोड़ी कम हो गई है, 75 किलोमीटर हो गई है, और रियल लाइफ वर्ल्ड में कितनी चलेगी वो तो अब चला के ही देखेंगे, क्योंकि जो TVS iQube S है जो मेरे पास है, जिसमें 100 किलोमीटर की रेंज मिलती है, उसमें मोस्टली लोग 100 भी निकाल रहे हैं, कोई 90 भी निकाल रहे हैं, कोई 85, कोई 70 भी निकाल रहे हैं। तो सबका अलग अलग नजरिया है। लेकिन तो 100 किलोमीटर उस गाड़ी में रेंज तो आप निकाल ही सकते हो, क्योंकि वो एक चलाने का तरीका है जिससे आप रेंज बढ़ा सकते हो। उसके ऊपर मैं बहुत जल्दी वीडियो बनाने वाला हूँ, तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना, उसका नोटिफिकेशन आपको आ जाएगा। लेकिन बात करें पर्टिकुलर इस गाड़ी की, तो यहाँ पे आपको 75 किलोमीटर की रेंज मिल जाती है, जो कि ऑलमोस्ट आपके लिए बराबर 65 या 70 की रेंज आपको यहाँ पे दे देगी। अब एक बार आपको मैं ओवरऑल यहाँ पे दिखाता हूँ, हालांकि कोई डिफरेंस आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा, लेकिन आप फिर भी देखोगे तो यहाँ पे हाई पास के लिए और लो पास के लिए बटन आपको यहाँ पे मिल जाता है, इंडिकेटर्स के लिए यहाँ पे ये हॉर्न का बटन आपको यहाँ पे मिल जाएगा, हैजार्ड के लिए आपको यहाँ पे बटन मिल जाएगा, और ये पार्किंग मोड है अगर आप रिवर्स गाड़ी लेना चाहते हो या फिर फ्रंट में पार्क करने के लिए। और ये मोड बटन आपको यहाँ पे मिल जाता है, जिसको आप ब्रेक के साथ प्रेस करके रखोगे तो गाड़ी आपकी चालू हो जाएगी, और इसी को सिंगल ऐसे प्रेस करोगे तो मोड यहाँ पे चेंज हो जाएगा। डिस्प्ले में आप यहाँ पे देखोगे तो आपको डिफरेंस मिलेगा। डिफरेंस फीचर में कुछ नहीं है, अगर आप देखोगे तो 58% पे आपको 35 की रेंज मिल रही है पावर मोड में, और इको मोड में 58% पे 44 की। अगर यही TVS iQube S होती तो आपको यहाँ पे 58 पे समथिंग 62, 63 की रेंज आपको यहाँ पे दिखा था, लेकिन ये 58 में आपको 44 की रेंज दिखा रहा है, क्योंकि इसमें रेंज कम मिलती है। तो यही कुछ है यहाँ पे। अगर आपको बूट एक्सेस करना है तो यहाँ पे सिर्फ आपको चाबी के साथ ही करना पड़ेगा, और इसको घुमा के यहाँ पे देखोगे तो बूट की साइज़ भी आपको सेम है, यहाँ पे कोई डिफरेंस नहीं मिलेगा। एक हाफ फेस हेलमेट आपको यहाँ पे डाल सकते हो, और जो दूसरा सामान है वो भी पड़ा है, उसके बाद भी आप देख लो कितनी स्पेस मतलब है यहाँ पे। तो ये भी सेम है, आपको कोई डिफरेंस मिलेगा, और यूजफुल बहुत ज़्यादा है क्योंकि इसका स्पेस बहुत ज़्यादा बड़ा है। तो रियर से आप देखोगे तो आपको यही कोई डिफरेंस आपको नहीं मिलेगा, सेम डिज़ाइन आपको मिलती है, बस कलर का डिफरेंस है। ये आप इसको यहाँ पे हब मोटर आपको मिल जाती है, जो कि 4.4 किलो वाट की पीक पावर आपको यहाँ पे देती है 2.2 किलो वाट आवर बैटरी पैक के साथ। तो बैटरी के अलावा सबसे बड़ा डिफरेंस आपको यहाँ पे मिलता है वो चार्जिंग का मिलता है। अगर यहाँ पे देखोगे तो चार्जिंग में आपको ये डिफरेंस मिलता है कि इसमें फास्ट चार्जिंग होती है, मतलब दो घंटे के अंदर इस गाड़ी को आप जीरो से एटी परसेंट चार्ज कर सकते हो, तो फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है। ये सारी बेसिक चीज़ें इसके साथ जो आती है, स्मार्ट कनेक्ट की जो इसमें ऐप आती है, और ऐप का ही सबसे बड़ा रोल यहाँ पे क्या है, जैसे मैंने आपको बताया था कि इस गाड़ी की ऑन रोड प्राइस है जो एक लाख आठ हज़ार, एक लाख नौ हज़ार समथिंग आपको पड़ती है। एक्स शोरूम की प्राइस बात करें तो वो ninety five thousand ex showroom price पड़ती है। अब डिपेंड करता है आपके स्टेट में उसकी क्या प्राइस बनती है, हर स्टेट में अलग अलग प्राइस बनती है। लेकिन, लेकिन एक ऑफर है जो बहुत जने मतलब यूज़ नहीं कर पाते और मैं भी नहीं कर पाया था, जो कि आपको मैं बोलता हूँ कि अगर नेक्स्ट टाइम आप TVS iQube ले रहे हो तो वो ज़रूर आप वहाँ पे स्टोर पे जाके पूछे। यहाँ पे जब स्मार्ट कनेक्ट की जो टीवीएस की ऐप है उसको अपन जब डाउनलोड करके उस पर रजिस्टर करते हैं तो उस पर एक रिवॉर्ड मिलता है, जो कि मोस्टली वेरी करता है आपकी गाड़ी के ऊपर की कौन सी गाड़ी का कौन सा वेरिएंट है उसके हिसाब से प्राइसेस अलग अलग होते हैं। जैसे मेरा एक कोई फ्रेंड है, उसको TVS iQube S का जो रिवॉर्ड मिला था वो सात हज़ार समथिंग अमाउंट मिला था, और इस गाड़ी में जिन्होंने ये गाड़ी परचेस करी है उनको बारह हज़ार रुपये का रिवॉर्ड ऐप डाउनलोड करने पे मिला था। मतलब एक लाख आठ हज़ार रुपये उन्होंने ऑन रोड के लिए पे करे थे और उसमें से बारह हज़ार उनको वापस मिल गए थे। तो मतलब अगर बात करें जो प्राइस पड़ी है तो भाई ये एक लाख रुपए के अंदर ऑन रोड पड़ी है, मतलब TVS iQube एक लाख के अंदर आपको पड़ रही है, तो इससे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी आपके लिए क्या बन सकता है। हालांकि रेंज थोड़ी कम मिलती है, बट एक लाख रुपए में अगर आपको टीवीएस का स्कूटर मिला है जिसमें आपको सेम प्लेटफॉर्म, सारी चीज़ें सेम है जो आपको डेढ़ लाख रुपए पे कर रहे हो, बस आप जो पैसे कम दे रहे हो वो किस चीज़ के दे रहे हो, आपको यहाँ पे बैटरी कम मिल रही है। उसके अलावा यहाँ पे कोई भी डिफरेंस नहीं है, सारी चीज़ें सेम आपको मिलेगी। आप अगर डिस्प्ले की बात करो, आप अगर पावर की बात करो, बैटरी की, बॉडी की बात करो या फिर फीचर्स की बात करो, सारी चीज़ें आपको सेम मिल जाती है, बस बैटरी आपको यहाँ पे छोटी मिलेगी। तो ये दोनों स्कूटर यहाँ पे खड़े हैं जिसमें आपको जिस वेरिएंट की अपन रिव्यू कर रहे थे वो है यहाँ पे 2.2 किलोवाट आवर बैटरी वाला और 3.4 किलोवाट आवर बैटरी पैक वाला आपको यहाँ पे मिल जाता। अब दोनों में डिफरेंस आपको बता दूं, कोई डिफरेंस नहीं है, ना बैजिंग में डिफरेंस है ना डिजाइन में डिफरेंस है, मतलब एक छोटे से स्टिकर का भी यहाँ पे डिफरेंस आपको इन दोनों गाड़ी में नहीं मिलने वाला है। जो डिफरेंस है वो सिर्फ बैटरी का है, इसमें छोटी बैटरी मिलती है, इसमें थोड़ी सी बड़ी बैटरी मिलती है। रेंज इसमें पचहत्तर किलोमीटर की रेंज मिलती है एक लाख रुपए के अंदर, और ये डेढ़ लाख रुपए के अंदर आपको हंड्रेड किलोमीटर या फिर एक सौ पाँच की जो क्लेम करती है, मतलब हंड्रेड रियल लाइफ में आपको मिलेगी। तो ये डिफरेंस इन दोनों के बीच में, बाकी कोई भी डिफरेंस एज सच नहीं है। तो ओवरऑल यही सारी चीज़ें थी, बाकी सारी पूरी बॉडी मतलब सारी चीज़ें सेम है, बस जो डिफरेंस है वो बैटरी का है। अब मोटर भी आपको सेम मिल जाती है। तो जो ऑन रोड प्राइस मैंने आपको बताई थी एक लाख के अंदर ये गाड़ी पड़ती है। तो अगर आपको ये वैल्यू फॉर मनी लगती है तो एक बार मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। बाकी मेरे हिसाब से एक लाख में इससे अच्छी डील आपको नहीं मिलने वाली। ओला में जा सकते हो, लेकिन वहाँ पे आप क्या मिस करोगे? ओला में आप मिस करोगे टीवीएस का जो सबसे बड़ी, जो टीवीएस की वैल्यू है सबसे पहले आप वो मिस करने वाले हो। उसके बाद आप मिस करने वाले हो ये वाली बिल्ड क्वालिटी जो कि आपको ओला में एक लाख रुपए के अंदर भी नहीं मिलेगी। तो first of all thank you so much Durga Bachhawat for availing this scooter to me video के लिए थैंक यू सो मच. और इतना ही था इस वीडियो में, ज़्यादा बात करने के लिए था नहीं, क्योंकि मैंने आपको बताया कोई डिफरेंस इन दोनों में है नहीं, वो बैटरी का ही डिफरेंस आपको मिलता है, तो ज़्यादा कुछ बात करने के लिए यहाँ पे आपको था नहीं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है और अगर ये वीडियो अभी तक आप पूरी देख रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि बहुत सारी इंफॉर्मेटिव वीडियोस इस चैनल पे अब आने वाली है। क्योंकि बहुत टाइम से इस चैनल पे मैं काम नहीं कर रहा था, क्योंकि मैं कुछ और चीज़ों में फंसा हुआ था, कुछ और चीज़ें कर रहा था। लेकिन अब सिर्फ यही करेंगे और इतने अच्छे से करेंगे कि आप भी देखोगे कि ये काम इतने ज़्यादा अच्छे से कैसे हो रहा है। तो जर्नी में बने रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना उन फ्रेंड्स के साथ जो कि एक लाख के अंदर कोई इलेक्ट्रिक स्कूटर या फिर कोई भी व्हीकल सर्च कर रहे हैं जिनको एक लाख के अंदर अच्छी गाड़ी चाहिए, तो उनको एक बार ये वाली सजेस्ट ज़रूर कर देना। बाकी खुश रहें, हेलमेट पहने और सुरक्षित रहें। Thank you so much.